हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Agri Mantra में, changing the way of thinking. और फ्रेंड्स, आज हम आपके लेकर आए August Month के इंपॉर्टेंट Agriculture Current Affairs जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे August Month के जितने भी इंपॉर्टेंट Agriculture Current Affairs होंगे उनको। तो फ्रेंड्स, इससे पहले मार्च, अप्रैल, मई, जून और जुलाई ये पाँच मंथ के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के वीडियो आ चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। उससे पहले अगर आपने Agri Mantra को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो नहीं किया है तो कर सकते हैं। वहाँ पर आपको latest Agriculture Current Affair dose, PDF notes और इम्पोर्टेंट वीडियोस के लिंक अवेलेबल होते रहते हैं। सबसे पहले बात करेंगे तो केवीआईसी ने अरुणाचल प्रदेश में पहला silk training cum production centre launch किया है और ये लॉन्च किया था आपका नाइन्थ अगस्त 2020 को। आपको डेट याद रखनी है, 9 अगस्त 2020 को लॉन्च किया गया है। अरुणाचल प्रदेश में लॉन्च किया गया है। किसने किया है? केवीआईसी ने। और यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश का एक गांव है जिसका नाम है चुल्लू विलेज, उसके 25 फार्मर्स को सेलेक्ट किया गया है और उस पहले बैच को सबसे पहले ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। इतना आपको याद रखना है इस इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से। सेकंड है गुजरात एग्जिट प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना launches state funded scheme for kharif 2020। तो गुजरात ऐसा स्टेट बन गया था जिसने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से एग्जिट ले लिया था और यहाँ पे कारण बताया गया था कि इसका जो हाई प्रीमियम बर्डन है, ठीक है, जैसा कि आपको बताया प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में 1.5%, 2% और 5% का जो प्रीमियम पे करना होता है किसान को, वो काफ़ी हाई रहता है। तो यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के कारण जो किसानों की कंडीशन है वो अच्छी नहीं है, ये कहना था गुजरात के सीएम का, और जिसके कारण इस बार के किसान उस स्कीम में एनरोल नहीं करेंगे और इसीलिए उन्होंने एग्जिट ले लिया था इस स्कीम से। उसके अल्टरनेटिव उन्होंने एक स्कीम चलाई थी जिसका नाम था मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना। ठीक है, क्या था आपका? मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना। ये स्कीम लॉन्च हुई थी 10 अगस्त, 10 अगस्त 2020 को। इस स्कीम के तहत कोई भी रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है और यहाँ पे अगर किसान की क्रॉप 60% से ज़्यादा लॉस होती है, ठीक है, 60% से अगर ज़्यादा लॉस हो रही है तो वहाँ पे उसको 25,000 पर हेक्टेयर के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट की तरफ से सहायता मिलेगी। और अगर 33% से लेके 60% क्रॉप लॉस होता है तो उसमें 20,000, ठीक है, 20,000 पर हेक्टेयर के अकॉर्डिंग यहाँ पे सहायता दी जाएगी। मैक्सिमम 4 हेक्टेयर तक किसान सहायता ले सकता है अपनी फील्ड से, मतलब है कि 1 लाख रुपए तक का गुजरात गवर्नमेंट की तरफ से हेल्प मिल सकती है। ठीक है, इतना आपको पता रखना है इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से। आगे चलते हैं।
Union Minister of Agriculture and Farmers Welfare Shri Narendra Singh Tomar launches Krishi Megh. तो नरेंद्र सिंह तोमर ने एक कृषि मेघ प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था 11 अगस्त। आपको डेट याद रखनी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 11 अगस्त को इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया था, नरेंद्र सिंह तोमर ने लॉन्च किया है। और इस प्लेटफॉर्म का जो पूरा नाम था वो जान लेते हैं। तो वो आपका था के वी सी एल यू नेट, ठीक है, एल यू नेट। आगे था आपका एच ई आई, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो यहाँ पर के वी सी का मतलब है कृषि विद्यालय, ठीक है, या विश्वविद्यालय बोलो, कृषि विश्वविद्यालय छात्र एलुमनाई नेटवर्क, ये बनाया गया। तो, तो यहाँ पे जितने भी भारत के विश्वविद्यालयों से पढ़े हुए बच्चे, जो कि कृषि विश्वविद्यालयों से पढ़े हुए बच्चे हैं, बाहर कहीं जॉब कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, उनका एक एलुमनाई मीट किया जाएगा। तो एक प्लेटफॉर्म बनाया गया था कि जितने भी भारत में हैं और भारत के बाहर जितने भी लोग हैं जो कृषि विश्वविद्यालयों से पढ़ के गए हैं, उनको जोड़ने के लिए प्लेटफॉर्म को तैयार किया गया था। और दूसरा, online accreditation system for higher agricultural education institute. तो यहाँ पे हायर एग्रीकल्चरल एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को एक्रीडिटेशन प्रोवाइड करने के लिए इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है, जिसका नाम है कृषि मेघ। और ये लॉन्च हुआ था आपका, डेट आपको याद रखनी है इलेवेंथ अगस्त को, ठीक है, 11 अगस्त को इस इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया। डेट यहाँ पे कंफर्म पूछी जाएगी एग्जाम में, इसीलिए आपको डेट याद रखनी है। नेक्स्ट बात करेंगे तो M S Swaminathan award for environment protection conferred upon R S Paroda. तो यहाँ पे Rotary Club of Madras East ने एम एस स्वामीनाथन अवार्ड, जो कि आपका एनवायरमेंट प्रोटेक्शन 2019 के लिए दिया गया था आर एस परोदा जी को, ठीक है। ये फाउंडर हैं टास्क के। अब टास्क की बात आती है, टास्क के बारे में जान लेते हैं, टास्क क्या है। तो टास्क आपका है ट्रस्ट, ठीक है, for advancement of agricultural science. ये आपका न्यू दिल्ली में स्थित है, उसके ये फाउंडर भी हैं और इनको पद्म भूषण से भी पहले नवाजा जा चुका है और इनको ये 10 अगस्त 2020 को मिला, ठीक है। डेट आपको याद रखनी है 10 अगस्त 2020 को ये जो अवार्ड है एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन 2019 का इनको दिया गया था। इनका काफ़ी कंट्रीब्यूशन रहा है हॉर्टिकल्चर में, क्रॉप्स में, लाइव स्टॉक में, फिशरी में, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में और एनवायरनमेंट साइंस में। इसी के लिए उनको एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन 2019 का अवार्ड दिया गया, जिनका नाम है आर एस परोदा जी। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी वीडियो पसंद आ रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो वीडियो को अभी लाइक करो और आज की वीडियो का टारगेट है केवल और केवल 300 लाइक्स का। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, ठीक है। आगे बात करेंगे तो हमारे union agriculture minister Narendra Singh Tomar ने एक यूट्यूब चैनल लॉन्च किया था जिसका नाम था सहकार कोऑपट्यूब एनसीडीसी चैनल। इसके बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर एनसीडीसी का मतलब है नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ठीक है, ये आपका लॉन्च हुआ था फोर्थ अगस्त 2020 को। तो 4 अगस्त 2020 को ये चैनल लॉन्च किया गया था नरेंद्र सिंह तोमर जी के द्वारा। इसका उद्देश्य था एग्रीकल्चर नॉलेज प्रोवाइड करना, एग्रीकल्चर स्कीम के बारे में अवेयरनेस प्रोवाइड करना, कुछ गाइडलाइंस आती हैं गवर्नमेंट की तरफ से वो प्रोवाइड करना, ठीक है। इतना आपको याद रखना है इस इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से। आगे बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, जिसको P M G K A Y के नाम से जानते हैं, जिसका फेज वन था अप्रैल 2020 से जून 2020 तक चला। इस योजना के तहत 5 किलोग्राम वीट या फिर राइस गरीबों को दिए जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा। तो इस तीन मंथ की रिपोर्ट की बात करेंगे तो सभी स्टेट से लगभग 118 लाख मैट्रिक टन जो अनाज था वो लिफ्ट हो चुका था, ठीक है। तो मतलब है कि 99% टारगेट आपका जो डिसाइड किया गया था उसको अचीव कर लिया गया। और ये रिपोर्ट आई थी आपकी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री की 5 अगस्त को, ठीक है, इसीलिए ये अगस्त का करंट अफेयर माना जाएगा, ठीक है। इतना आपको पता रखना है इस इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से। आगे चलते हैं। एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के according India's rank first in number of organic farmer. अगर नंबर ऑफ ऑर्गेनिक फार्मर के अकॉर्डिंग बात करेंगे तो वर्ल्ड में इंडिया फर्स्ट नंबर पे लाई करती है। और अगर हम बात करेंगे एरिया अंडर ऑर्गेनिक फार्मिंग तो इंडिया नाइन्थ रैंक पे लाई करती है। ये आपको याद रखना है। यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा ऑर्गेनिक फार्मिंग के ऊपर, तो नंबर ऑफ ऑर्गेनिक फार्मिंग में फर्स्ट रैंक पर और यहाँ पे एरिया अंडर ऑर्गेनिक फार्मिंग में नाइन्थ रैंक पे इंडिया लाई करती है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है I K E A, IKEA launches made in India collection using rice straw. तो स्वीडिश होम फर्निशिंग कंपनी जिसको आइकिया के नाम से जाना जाता है, ये आपका made in India rice straw base collection करती है। और यहाँ पे इसका जो प्रोग्राम का नाम है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम में आएगा, और वो आपका है फोर आंड्रिंग, ठीक है। क्या नाम है आपका? फोर आंड्रिंग नाम है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और यहाँ पे इस प्रोग्राम के लिए यहाँ पे ये क्या करती है कि जो भी आपका राइस स्ट्रॉ है, जहाँ भी राइस ज़्यादा प्रोडक्शन होता है उसको कलेक्ट करती है। और इसका उद्देश्य है कि जो स्ट्रॉ बर्निंग करते हैं जिससे पॉल्यूशन की प्रॉब्लम जनरेट हो जाती है नॉर्थ इंडिया में, उसको ख़त्म करने के लिए उसने एक इनिशिएटिव लिया है कि जितना भी राइस स्ट्रॉ होगा उसको कलेक्ट करेगी और उसको किसी प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देगी जो कि घर में सजाने के पर्पज़ के लिए यूज़ आएंगे, ठीक है। तो ये किया है आइकिया ने, जो कि एक स्वीडिश होम फर्निशिंग कंपनी है। आगे बात करेंगे तो IIT Kanpur has developed indigenous seed ball name Beej bio compost enriched eco friendly globule. तो यहाँ पे आईआईटी कानपुर ने एक सीड बॉल तैयार किया है जिसको बीज नाम दिया गया है। बीज का मतलब यहाँ पे रखा गया है bio compost enriched eco friendly globule. तो यहाँ पे ये जो आपका रहेगा वो clay seed plus liquid nutrient और सॉलिड न्यूट्रिएंट का एक कॉम्बिनेशन होगा एक बॉल के रूप में। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे ये बॉल के रूप में आपको दिखेगा। और यहाँ पे इसका जो प्राइस है वो थ्री टू फोर रुपीज़ पर के जी, पर पीस।
ठीक है, तीन से चार रुपये का एक बॉल आपको मिलेगा मार्केट में। और ये किया गया था कोविड नाइन्टीन के दौरान, ठीक है, जब आपका पेंडेमिक चल रहा था उस टाइम पे सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने के लिए उन्होंने एक सीड बॉल तैयार की। इसका उद्देश्य क्या है वो जान लेते हैं, काफ़ी ज़रूरी है। तो इसको इसलिए बनाया गया कि इसको अगर आप कहीं भी थ्रो कर देते हैं दूर से, तो जहाँ भी ये गिरेगा वहाँ पर अगर ये रेनफॉल या फिर मॉइस्चर के कांटेक्ट में आएगा तो अपने आप ही इसका जो सीड है वो जर्मिनेट हो जाएगा और प्लांट के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली वर्क करेंगी। तो इसका जो नाम था वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, bio compost enriched eco friendly grow, ठीक, जो कि आईआईटी कानपुर ने लॉन्च किया था। आगे बात करेंगे तो NABARD Assam has identify 46 PACS, जिसको प्राइमरी एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव सोसाइटी के नाम से जाना जाता है, फॉर फाइनेंशियल असिस्टेंस। तो यहाँ पे बात हो रही है कि जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड अलॉट किया गया है, अनाउंस किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, उसको फाइनेंशियली असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए NABARD असम ने 46 PACS select किए हैं। अब इनका उद्देश्य क्या होगा कि जो पैसा लोगों तक पहुंचाना है एज ए क्रेडिट, वो ये PACS help करेंगे, ठीक है। असम में ये 46 PACS help करेंगे कि ये उस पैसे को एज ए क्रेडिट लोगों तक पहुंचाएँ और पूरा ब्यौरा दें, ठीक है। और ये काफ़ी ज़रूरी होता है कि बॉटम लेवल पे जो सर्विसेज पहुंचाई जाती हैं फाइनेंशियल सर्विसेज, वो NABARD डायरेक्टली नहीं पहुंचा सकती, उसके लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस कंपनीज होती हैं, ठीक है, PACS होती हैं, FAO होते हैं और आपके जो आपका फूड प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं उनकी हेल्प से ये जो आपका मनी है उसको बॉटम लेवल पे पहुंचाया जाता है, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। आगे यहाँ पे बात करेंगे, India's cotton export likely to rise 19% in 2019-20, the Cotton Association of India. तो यहाँ पे CAI ने अपनी स्टेटमेंट में बोला है कि इस बार का जो कॉटन एक्सपोर्ट है वो 19% से बढ़ेगा 2019-20 में। अब यहाँ पे बात आती है कि 19-20 में कितने लाख बेल एक्सपोर्ट हुआ है, तो वो आपका 2019-20 की बात करेंगे तो 50 लाख बेल यहाँ पे एक्सपोर्ट हुआ है 2019-20 में। और यहाँ पे 2018-19 में कितना हुआ था, तो 47 लाख बेल। तो यहाँ पे 3 लाख बेल इस बार ज़्यादा एक्सपोर्ट हुआ है। और यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो अगर बेल की बात आ रही है तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन और बनेंगे कि जो आपका कॉटन का बेल होता है उसका वजन कितना होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार आया है, तो 170 केजी वेट होता है एक बेल में। और यहाँ पे सिल्क और मेस्टा की बात करेंगे तो उसके लिए आपका जो वजन होता है वो आपका होता है 180 केजी, इतना आपको याद रखना है वन बेल का, ठीक है। तो यहाँ पे आगे बोला गया है एक और important current affair, ISB launches one stop portal for indicators of economic recovery. तो यहाँ पे इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस यहाँ पे बात करेंगे तो उसने एक इंडिकेटर वन स्टॉप पोर्टल लॉन्च किया है, जो क्या करेगा कि जो आपकी इंडिया की इकोनॉमी है पोस्ट कोविड नाइन्टीन, मतलब कोविड नाइन्टीन जब ख़त्म हो जाएगा उसके बाद ये रिकवरी को ट्रैक करेगा, ठीक है, कि किस तरह से रिकवरी हो रही है इंडिया की इकोनॉमी की। ये आपका रियल टाइम एनालिसिस करेगा इकोनॉमिक रिकवरी का और यहाँ पे एक फैक्चुअल डेटा प्रोवाइड कराएगा, ठीक है, जो कि आईएसबी ने लॉन्च किया है। आगे बात करेंगे तो CCEA approve increase in sugar cane FRP by ten rupees to two hundred eighty five rupees per quintal for two thousand twenty twenty one. तो यहाँ पे बात हो रही है सेशन 2020-21 के लिए सीसीईए ने अप्रूवल किया है कि दस रुपये का यहाँ पर इंक्रीमेंट किया जाएगा शुगर केन के एफआरपी में। एफआरपी क्या होता है? फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइस, जिसको रिकमेंड करती है CACP, commission of agriculture cost and price, ठीक है, इसको ये रिकमेंड करती है। और अप्रूवल कौन करता है? Cabinet committee on economic affair, जिसको सीसीईए के नाम से जानते हैं। और रिकमेंड मैंने आपको क्या बताया, सीएसीपी के नाम से जानते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो अब जो शुगर केन का एफआरपी होगा वो होगा two hundred eighty five rupees per quintal, जो कि सेशन 2020-21 के लिए रहेगा। बाकी क्रॉप के लिए एमएसपी घोषित किया जाता है और शुगर केन के लिए एफआरपी घोषित किया जाता है। आगे बात करेंगे Ministry of Tribal Affairs and Ministry of Rural Development sign MOU to take the convergence endeavour ahead. तो यहाँ पे बात हो रही है कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर और मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट दोनों मिनिस्ट्री मिलके उन्होंने आपस में एक एमओयू साइन किया है और उनका उद्देश्य है कि जितने भी रूरल पुअर पीपल हैं इंक्लूडिंग ट्राइबल कम्युनिटी, ठीक है, उनको सपोर्ट करना। और ये आपका एमओयू साइन हुआ था 18 अगस्त को, ठीक है, तो आपको डेट याद रखनी है, 18 अगस्त को ये एमओयू साइन हुआ है between ministry of tribal affair and ministry of rural development. आगे बात करेंगे तो new e market platform launch to bridge gap between Indian farmers and UAE food industry. तो यहाँ पे भारतीय फार्मर और यूएई फूड इंडस्ट्री के बीच में जो गैप है उसको कम करने के लिए, ठीक है, एक ई मार्केट प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है जिसका नाम है एग्रीओटा। एग्री ओटा नाम से इसको जाना जाता है। ये एक new technology driven agri commodity trading and sharing e commodity या बोल सकते हो ई मार्केट प्लेटफॉर्म है। अगर यहाँ पे बात करेंगे तो इसको इंडियन फार्मर और यूएई के जितने भी फूड प्रोसेसर हैं उनके बीच में जो गैप है उसको कम करने के लिए इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है। और ये प्लेटफॉर्म लॉन्च हुआ था ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को। तो 29 अगस्त को इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया था जिसका नाम था एग्रीओटा। इतना आपको याद रखना है इस इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से। आगे चलते हैं।
In midst of corona crisis Rajasthan chief minister Ashok Gehlot launch the Indira Rasoi scheme to provide nutritious and quality food at rupees eight per plate. तो यहाँ पे बात हो रही है कोरोना के टाइम पे राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत जी ने एक स्कीम लॉन्च की थी जिसका नाम था इंदिरा रसोई स्कीम, जिसके तहत आठ रुपये प्लेट में न्यूट्रिशियस और गुड क्वालिटी फूड पुअर्स को खिलाया जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो ये लॉन्च हुई थी 20 अगस्त को, ठीक है, 20 अगस्त को इस स्कीम को लॉन्च किया गया जिसका नाम था इंदिरा रसोई स्कीम। इसके तहत आठ रुपये में एक थाली भर के, मतलब थाली में जो भी भोजन होता है एक पर्सन के लिए, उतना पर्सन यहाँ पे जो भोजन है वो प्रोवाइड किया जाएगा पुअर्स के लिए, जिस थाली में 100 ग्राम पल्सेज होंगी, 100 ग्राम वेजिटेबल और 250 ग्राम चपाती प्लस पिकल, ये सारा सामान उनको आठ रुपये में गरीब लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि इंदिरा रसोई स्कीम के तहत प्रोवाइड किया जाएगा। और ये लॉन्च हुई है 20 अगस्त 2020 को, ठीक है। आगे बात करेंगे तो योगी आदित्यनाथ जो कि सीएम है यूपी के, उन्होंने NABARD प्रोजेक्ट लॉन्च किया है गोरखपुर के दो ब्लॉक्स में, जो कि आपका होगा टेराकोटा आर्टिसन डेवलपमेंट के लिए। तो यूपी में गोरखपुर में जितने भी टेराकोटा आर्टिसंस हैं, टेराकोटा मतलब होता है जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, उन लोगों के लिए, उन कारीगरों के डेवलपमेंट के लिए NABARD का प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। और ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है आपका 18 अगस्त को, ठीक है। डेट आपको याद रखनी है 18 अगस्त को, और ये आपका हुआ था 20 अगस्त को। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो NABARD के जो प्रेजेंट चेयरमैन हैं जी आर चिंताला, गोविंदा राजुलू चिंताला, वो विजिट पे आए थे उस टाइम पे। उसी टाइम उन्होंने NABARD का प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया था गोरखपुर के दो ब्लॉक्स में, जितने भी आपके टेराकोटा आर्टिसंस हैं उनके लिए। आगे बात करेंगे तो ICICI bank break the ground uses satellite image for farm loan to cut cost. तो यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक भारत का पहला ऐसा बैंक बन गया है जो सैटेलाइट इमेज की हेल्प से फार्मर्स की ज़मीन का ब्यौरा करेगा, सर्वे करेगा और ये डिसाइड करेगा कि फार्मर को कितना लोन प्रोवाइड किया जा सकता है। इससे फ़ायदा क्या-क्या होगा ये भी जान लेते हैं। तो जो आपकी ट्रैवल कॉस्ट है वो कम लगेगी। और ये लॉन्च किया गया था 25 अगस्त को। तो 25 अगस्त को इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया जहां पर आईसीआईसीआई बैंक अब सैटेलाइट इमेज की हेल्प से फार्मर्स को लोन प्रोवाइड कर सकती है। उसकी संपत्ति जो भी प्रॉपर्टी है, उसके जो असेट हैं, उसका ऑनलाइन सर्वे करके ये डिसीजन निकालेगी कि फार्मर्स को कितना लोन मिल सकता है, ठीक है। और ये करने जा रही है आईसीआईसीआई बैंक। नेक्स्ट है 14 state finalise action plan for agri export policy commerce minister. तो यहाँ पे कॉमर्स मिनिस्टर ने बोला है कि 14 स्टेट ने फाइनलाइज कर लिया है कि वो एग्री एक्सपोर्ट पॉलिसी लॉन्च कर देंगे अपने अपने स्टेट में, जिनमें से महाराष्ट्र, यूपी, केरला, तमिलनाडु, असम, नागालैंड जैसे स्टेट शामिल हैं, जो कि आपको इतना पता होना चाहिए। बाकी एग्री एक्सपोर्ट पॉलिसी के बारे में मैंने पिछले वीडियो में कई बार आपको बताया हुआ है, तो आपको जानकारी उसके बारे में होगी।
आगे बात करेंगे तो NABARD has tied up with Ujjivan Small Finance Bank and Vivriti to provide rupees 25,000 crore funding support. तो यहाँ पर बात हो रही है NABARD बैंक ने टाई अप किया है दो बैंक्स के साथ, पहला उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक जो कि बेंगलोर स्थित बैंक है और एक आपकी है विवृति कैपिटल जो कि तमिलनाडु स्थित बैंक है, जिन्होंने आपस में मिलकर पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए फंडिंग सपोर्ट प्रोवाइड की जाएगी। किसको, ये भी जान लेते हैं, to provide low income household. तो यहाँ पे जितने भी आपके लो इनकम हाउस होल्ड लोग हैं, ठीक है, जिनकी जो इनकम है वो काफ़ी कम है, उन लोगों का सपोर्ट करने के लिए NABARD के साथ ये दो बैंक मिलके उन लोगों को सपोर्ट करेंगी, फाइनेंशियल असिस्टेंस देंगी। और जैसे कि आपको पता है NABARD बैंक स्टेब्लिश हुआ 12 जुलाई 1982 को, जिसके चेयरमैन हैं जी आर चिंताला। और ये कब किया गया, डेट आपको पता होनी चाहिए, और वो आपकी डेट है 24 अगस्त 2020, ठीक है। तो 24 अगस्त को ये यहाँ पर स्टेटमेंट आया था NABARD बैंक का, इतना आपको पता रखना है इस इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से। आगे बात करेंगे online executive development programme organise by National Sugar Institute Kanpur inaugurated. तो कानपुर के एनएसआई नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट में एक online executive development programme organise किया गया, जो कि पाँच दिन का प्रोग्राम था, 24 से लेके 28 अगस्त तक चला, ठीक है, 24 से 28 अगस्त तक चला। और यहाँ पे इनका जो मेन उद्देश्य था इस प्रोग्राम को लॉन्च करने का वो था converting sugar factory into hub of bio energy. तो जितनी भी शुगर फैक्ट्री हैं उनको बायो एनर्जी का हब बनाना उद्देश्य था इस इम्पोर्टेंट प्रोग्राम का। और जितना भी शुगर केन से वैल्यू एडेड प्रोडक्ट बन सकते हैं वो भी बनाना, बाई प्रोडक्ट बन सकते हैं वो भी बनाना। तो ये उद्देश्य के लिए इस पाँच दिन का प्रोग्राम रहा था, जो कि आपका 24 अगस्त से 28 अगस्त तक चला। एनएसआई मतलब नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट कानपुर में इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। आगे बात करेंगे MSME approve a new scheme to make in India Atmanirbhar in agarbatti production. तो यहाँ पे एमएसएमई ने अप्रूव किया था आत्मनिर्भर मिशन को आगे ले जाने के लिए, जो कि अगरबत्ती प्रोडक्शन में बात हो रही है कि अगरबत्ती प्रोडक्शन में इंडिया को आत्मनिर्भर बनाने के लिए एक स्कीम लॉन्च की गई थी, जो की गई थी 2 अगस्त को, ठीक है। डेट आपको याद रखनी है, 2 अगस्त को इस स्कीम को लॉन्च किया गया था, जो कि केवीआईसी के थ्रू लॉन्च हुई थी। और यहाँ पे इस स्कीम का नाम था आपका के ए ए एम, खादी अगरबत्ती आत्मनिर्भर मिशन, ठीक है। दोबारा मैं रिपीट करता हूँ, खादी अगरबत्ती आत्मनिर्भर मिशन स्कीम लॉन्च की गई थी ताकि भारत को अगरबत्ती प्रोडक्शन में आत्मनिर्भर बनाया जाए। ये कि 2 अगस्त 2020 को इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। आपको डेट याद रखनी है। फ्रेंड्स, अगर आपकी वीडियो पसंद आ रही है और आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। और आगे चलते हैं एक और important current affair. Minister Shri Nitin Gadkari launches Khadi gift box of silk mask. तो यहाँ पे बात हो रही है कि नितिन गडकरी जी ने khadi gift box silk mask का लॉन्च किया था, जिसका जो प्राइस था वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ था, ठीक है। पाँच सौ रुपये में आपको वो सिल्क बॉक्स गिफ्ट मिल जाएगा, जिसमें सिल्क मास्क होंगे, कलर मास्क होंगे और प्रिंटेड मास्क होंगे, जो कि स्किन फ्रेंडली होंगे, हंड्रेड परसेंट खादी कॉटन से बने होंगे, वॉशेबल होंगे, ठीक है, जो कि यहाँ पे एमएसएमई के मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने लॉन्च किया था। इतना आपको पता रखना है। आगे चलते हैं। Real time monitoring of rupees one lakh crore agriculture infrastructure fund in work. तो इस बार जो एग्रीकल्चर में इंफ्रास्ट्रक्चर फंड लॉन्च हुआ है वन लाख करोड़ का, उसकी रियल टाइम मॉनिटरिंग करने के लिए यहाँ पे जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, स्टेट लेवल पे और कंट्री लेवल पे की जाएगी। इससे ये देखा जाएगा कि कितना मनी डिस्पर्स हुआ है, कितने फार्मर्स के अकाउंट में ये मनी पहुँची है, कितना उससे इंटरेस्ट आया है, सारी इन्फॉर्मेशन इस बार डिजिटली मॉनिटर की जाएगी, जिससे जो आपका स्कीम है उसका इसको पता चलता है कि सक्सेसफुल रहा या फिर नहीं रहा, ठीक है। आगे बात करेंगे तो Rajasthan farmer will lose crop worth rupees one thousand crore to locust. तो इस बार लोकस्ट अटैक के कारण राजस्थान के फार्मर्स की एक हज़ार करोड़ की क्रॉप लॉस हुई है, ठीक है। ये कहना है राजस्थान के सीएम गहलोत जी का, और उन्होंने पीएम से रिक्वेस्ट की थी, एक लेटर लिखे कि जो आपका लोकस्ट अटैक हुआ है उसको राष्ट्रीय आपदा नेशनल डिजास्टर घोषित किया जाए, क्योंकि यहाँ पर एक हज़ार करोड़ का फार्मर्स की क्रॉप्स का लॉस हुआ है। अब यहाँ पे लोकस्ट की बात आती है, दो क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। एक आपका है two zero six B three, ये एक आपका बेल हेलीकॉप्टर है जिसकी जो कैपेसिटी है वो ढाई सौ लीटर की है और एक टाइम में पच्चीस से पचास हेक्टेयर एरिया कवर कर सकता है, स्प्रे कर सकता है पेस्टिसाइड का, इंसेक्टिसाइड का। और उसके बाद आपका इंडियन एयरफोर्स, ठीक है, आईएएफ ने एम आई सेवनटीन लॉन्च किया था, जो कि आपका ये भी एक हेलीकॉप्टर है, एम आई हेलीकॉप्टर है, जो कि सात सौ पचास हेक्टेयर वन फ्लाइट में एरिया में स्प्रेइंग कर सकता है। तो ये दो मॉडल आपको याद रखने हैं रिगार्डिंग लोकस्ट अटैक, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है Aqua Connect launches three hub in Andhra to demonstrate technology sale input. तो यहाँ पे एक एक्वा कनेक्ट कंपनी है जिसने आंध्र प्रदेश में तीन हब लॉन्च किए हैं ताकि उस टेक्नोलॉजी के बारे में, मतलब एक्वाकल्चर के बारे में और उससे रिलेटेड जितने भी इनपुट हैं उनको सेल कर सके। तो यहाँ पे जो आंध्र प्रदेश में तीन हब हैं वो आपके छः अगस्त को लॉन्च किए गए थे, पहली चीज़, ठीक है, आपको डेट याद रखनी है, छः अगस्त को ये तीन हब लॉन्च किए गए थे। कहाँ कहाँ किए गए थे? तो पहला तो आपका है बापटला में, दूसरा ओंगोल में और तीसरा आपका है अवनीगड्डा। ये आपको याद रखना है इस इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से। आगे बात करेंगे ministry of agriculture ask state and agencies to vigilant about suspicious seed parcel. तो यहाँ पे एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री स्टेट से और एजेंसी से ये पूछ रही है कि जो आपके सीड पार्सल आते हैं जिनको संदेह के घेरे में रखा जाता है, सस्पिशियस सीड पार्सल होते हैं, उनके लिए आप क्या कर रहे हो, क्योंकि चाइना की तरफ से चाइनीज सीड आ रहे हैं जो कि एक तरह से वॉर का रूप हो सकते हैं, उसमें कुछ ऐसा मिलावट हो सकता है जो हमारी खेती को, प्रोडक्शन को कम कर सकता है। इसीलिए national seed association of India एनएसएआई ने ये बोला है कि जो भी सीड अगर आप यूज़ करो उसको सबसे पहले टेस्ट कराइए लेबोरेटरी में, आफ्टर देन आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कहना है एनएसएआई का, इतना आपको पता रखना है इस इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से। आगे है 1 lakh crore agri infra fund to be crucial in enhancing farm sector share in GDP, जो कि एफ ए आई एफ ए ने बोला है। Federation of all India farmer association, जिसको F A I F A के नाम से जानते हैं, जिसने 11 अगस्त को अपने स्टेटमेंट में कहा था कि जो आपका 1 लाख करोड़ का एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है वो काफ़ी क्रूशियल रहेगा, क्योंकि फार्म सेक्टर की जो जीडीपी है वो इससे बढ़ सकती है, ये कहना है F A I F A का। तो देखते हैं फ्यूचर में क्या होता है, लेकिन यहाँ पे इतना आपको पता रखना है कि एफ ए आई क्या है, federation of all India farmers association, जिसने 11 अगस्त को बोला था कि जो 1 लाख करोड़ का इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है इससे एग्रीकल्चर की जीडीपी बूस्ट होगी, एनहेंस होगी, ठीक है। आगे यहाँ पर है Maharashtra wind up pilot project launched to curb farmer suicide. तो सबसे ज़्यादा जो फार्मर के सुसाइड होते हैं वो महाराष्ट्र में होते हैं, तो उसको कम करने के लिए जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है बहुत सारे पायलट प्रोजेक्ट लेके आती है, कुछ पुराने प्रोजेक्ट को दोबारा बंद कर देती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रोका जा सके सुसाइड को होने से, ठीक है। ये उम्मीद रहती है महाराष्ट्र गवर्नमेंट की, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो सुसाइड होते हैं वो महाराष्ट्र में ही देखने को मिलते हैं। Government to make purchase of bio fertilizer compulsory with urea to reduce use of chemical. तो केमिकल का कम यूज़ हो, जो उसका यूज़ है उसको कम किया जाए, उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लान कर रही है कि आप फ्यूचर में आप जब भी यूरिया खरीदोगे तो उसके साथ आपको बायो फर्टिलाइज़र या फिर ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र परचेस करना मैंडेटरी हो जाएगा। मतलब है कि कोई भी आप इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र अगर आप परचेस करते हैं तो उसके साथ आपको कोई बायो फर्टिलाइज़र या फिर ऑर्गेनिक खाद भी आपको खरीदनी पड़ेगी, जो कि एक आने वाले टाइम में मैंडेटरी हो जाएगा, जिससे हम बोल सकते हैं organic farming, natural farming, zero budget farming पर जोर दिया जा रहा है, क्योंकि इसका जो डिसएडवांटेज है वो ह्यूमन हेल्थ पे देखा जा रहा है। बहुत सारी बीमारियां आ रही हैं क्योंकि हम इतना दवाओं वाला खाना खा रहे हैं, जिससे बहुत ज़्यादा बीमारी ह्यूमन हेल्थ में देखने को मिल रही है। जिसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहती है कि इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का जो यूज़ है वो सबसे कम किया जाए, और उसके लिए उन्होंने टेक्निक निकाली है कि अगर आप यूरिया खरीदेंगे तो उसके साथ आपको एक पैकेट बायो फर्टिलाइज़र भी मैंडेटरी खरीदना पड़ेगा। आगे बोला जाए तो each village to be connected with optical fibre cable OFC connectivity in next 1000 day PM Shri Narendra Modi ji ने 15 अगस्त को इंडिपेंडेंस डे वाले दिन अपने भाषण में ये बोला था कि आने वाले 1000 दिनों के अंदर भारत में जितने भी विलेज हैं उनको ऑप्टिकल फाइबर केबल कनेक्टिविटी से जोड़ा जाएगा, ताकि इंटरनेट कनेक्शन हर गांव तक पहुंचे। जितनी भी चीज़ें आजकल डिजिटल हो गई हैं, जैसा कि आपको पता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र भी हो रहा है आजकल, जो कि बैंक में ट्रांसफ़र होता है, हर चीज़ ऑनलाइन हो गई है, नेट से कनेक्ट हो गई है। इसीलिए मोदी चाहते हैं कि पूरा कंट्री, जितने भी विलेज हैं, सब जगह ऑप्टिकल फाइबर केबल कनेक्शन होना चाहिए। तो ये 1000 दिनों के अंदर इसको पूरा करने का टारगेट सेट किया गया है, ठीक है, इतना आपको पता रखना है।
आगे बात करेंगे तो Godrej Agrovet launches plant nutrition product. तो यहाँ पे जो गोदरेज कंपनी है वो यहाँ पर एग्रीकल्चर में भी कुछ प्लांट प्रोडक्ट लॉन्च करने वाली है, जिसका नाम है आपका टेरा सॉर्ब, ठीक है। तो ये आपका जो प्रोडक्ट होगा वो एक कॉम्प्लेक्स मिक्सचर होगा जो कि आपका ग्रेप, एप्पल, चिली, पोटैटो के लिए इजीली यूज़ कर सकते हैं। और एक आपका है वो भी जान लेते हैं क्या नाम है, उसका नाम है आपका अरमुरस, ठीक है। ये भी आपका एक कॉम्प्लेक्स है जो कि tomato, brinjal, okra, capsicum, banana और ककम्बर के लिए यूज़ किया जाएगा। तो यहाँ पे एग्रोवेट गोदरेज की एक कंपनी है जो कि एग्रीकल्चर में ऐसे प्रोडक्ट ला रही है जो कि ऑर्गेनिक तरीके से खेती को बढ़ावा देंगे और कम से कम उसके साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। आगे यहाँ पे बोला गया है Bengal aim to bring 60 lakh farmers under crop cover. तो यहाँ पे बंगाल का उद्देश्य है कि 60 लाख फार्मर्स को क्रॉप कवर के अंडर लाना। तो यहाँ पे बात करेंगे तो बंगाल की एक स्कीम थी जिसका नाम था बांग्ला सशस्य बीमा, जो कि 2019 को लॉन्च की गई थी, 2019 में लॉन्च की गई थी, जो कि पैडी, जूट और मेज, ठीक है, धान, जूट और मक्का की फसल के लिए इस कवर बीमा इंश्योरेंस स्कीम को बनाया गया था। और यहाँ पे अगर किसान की कोई भी क्रॉप खराब होती है, मतलब पैडी, जूट और मेज में से, तो यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा, जो कि 60 लाख किसानों को यहाँ पर कवर करने की बात की गई है, जो कि वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट जो है वो कोशिश कर रही है कि इन सभी किसानों को इस स्कीम के अंडर लाया जाए। जैसा कि आपको बताया कि वेस्ट बंगाल एक ऐसी स्टेट है जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को इम्प्लीमेंट ना करने वाली स्टेट बन गई, ठीक है। जैसा कि आपको बताया कि उसने उस पीएम किसान स्कीम को और फसल बीमा योजना स्कीम को लॉन्च नहीं किया है, और यही कारण है कि यहाँ पे जो बांग्ला सरकार है वो चाहती है कि वो कोई और अल्टरनेटिव स्कीम में उन किसानों को इंश्योरेंस कवर दिया जाए, ठीक है। आगे बात करेंगे no GM certificate mandatory for imported food crop from January 2021। तो जनवरी 2020 से अगर फ्रूट आपका नो जीएम सर्टिफिकेट के साथ आ रहा है तब तो इंपोर्ट आप कर सकते हो, अदरवाइज जीएम फ्रूट को आप इंपोर्ट नहीं कर पाएंगे जनवरी 2021 से। मतलब है कि अगर आपका फूड जेनेटिकली मॉडिफाइड है तो वहाँ पे जनवरी 2021 के बाद आप किसी अदर कंट्री से अपनी कंट्री में नहीं ला सकते हैं। तो उसके लिए आपको मैंडेटरी होगा कि आप उस पर नो जीएम सर्टिफिकेट होना चाहिए उस फ्रूट पे, तभी आप उस फ्रूट को एंटर कर सकते हैं इंडिया के अंदर और फिर आप सेल कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके रिगार्डिंग अभी हाल ही में एफ एस एस ए आई ने एक बैन किया है कि अगर आप अगस्त, सॉरी अक्टूबर एक, मतलब एक अक्टूबर के बाद मस्टर्ड ऑयल में कोई अदर एडिबल ऑयल मिक्स करेंगे तो वहाँ पर उस पर बैन लगा दिया जाएगा और आपको सज़ा भी हो सकती है। तो ये एक अक्टूबर से लॉन्च हो जाएगा रूल, जो कि जिसमें केवल और केवल आप प्योर मस्टर्ड ऑयल ही सेल कर पाएंगे डोमेस्टिकली। नेक्स्ट है India shrimp export drop 23% in July lower supply. तो कोविड नाइन्टीन के कारण जो लोअर सप्लाई रही है, जिसमें इंडिया का जो श्रिम्प एक्सपोर्ट है वो घट गया है 23% से जुलाई मंथ में, ठीक है। और ये सब हुआ है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण।
नेक्स्ट है make crop insurance a basic right for farmers, जो बोला है नेशनल कन्वेनर ऑफ जय किसान आंदोलन। तो जय किसान आंदोलन के जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, कन्वेनर हैं, उन्होंने बोला है कि जो क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम है उसको बेसिक राइट बना देना चाहिए फार्मर्स का। तो जैसा कि आपको पता है और भी हमारे राइट हैं, ऐसे ही क्रॉप इंश्योरेंस भी एक राइट होना चाहिए जिसमें कोई भी रजिस्ट्रेशन फ़ी, कोई भी प्रीमियम चार्ज नहीं करना चाहिए। अगर फार्मर की क्रॉप ख़राब होती है तो उसका वहाँ पर इंश्योरेंस कवर प्रोवाइड किया जाए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। तो यहाँ पर एक बेसिक राइट बनाने की बात की जा रही है। तो देखते हैं फ्यूचर में क्या होता है, लेकिन अभी तक जो गवर्नमेंट है वो डेढ़ परसेंट, दो परसेंट और पाँच परसेंट प्रीमियम रेट चार्ज करती है फसल के बीमा पे। आगे बात करेंगे आज का last current affair, agri sector silver lining for 2020-21 NABARD chairman. तो NABARD के जो चेयरमैन हैं जी आर चिंताला जी, उन्होंने बोला है कि एग्रीकल्चर सेक्टर है वो 2020 और 21 में भी बहुत अच्छा करने वाला है। जैसा कि उन्होंने पता है कि कोविड नाइन्टीन में भी एग्रीकल्चर सेक्टर ऐसा था जिसने सबसे अच्छी ग्रोथ की है, जो कि पॉजिटिव में जीडीपी ग्रोथ के साथ नंबर वन पर रहा है। तो आने वाले समय में जैसा कि आपको पता है रिकॉर्ड शोइंग हुई है खरीफ क्रॉप की इस बार, जिसके कारण जो प्रोडक्शन है वो भी काफ़ी ज़्यादा होगा। तो बोल सकते हो कि एग्रीकल्चर सेक्टर है वो अच्छा करने वाला है आने वाले समय में, ये कहना है NABARD के चेयरमैन का। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको करंट अफेयर समझ में आए होंगे, हेल्पफुल लगे होंगे। इसका पीडीएफ आपको बहुत जल्दी अवेलेबल कराया जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करो और आज का जो टारगेट है 300 लाइक्स का उसको भी आप फुलफिल कीजिए, और ये पॉसिबल होगा केवल और केवल आपके सपोर्ट से। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।